हेलो दोस्तों, मैं Rishabh Chatterjee. आज के इस वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं boAt Rockerz 255 Pro Plus versus the realme Buds wireless 2 Neo। तो इन दोनों नेकबैंड में से कौन सा आपके लिए परफेक्ट रहेगा उसका कंपैरिजन करेंगे दोस्तों। तो बेसिकली 1500 के रेंज में मैंने ऑलरेडी बहुत मतलब फ्यू मंथ्स पहले एक वीडियो बनाया था एंड उसमें हमारा विनर आया था 255 Pro Plus। अभी उसके बाद लॉन्च हुआ है realme Buds wireless 2 Neo। तो अभी क्वेश्चन आता है कि क्या ये हमारे जो करंट विनर है 1500 सेगमेंट में उससे बेटर है कि क्या है, कौन विनर है, देखते हैं इस कंपैरिजन में। तो वीडियो को पूरा दे, पूरा देखना दोस्तों, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे दबा दीजिए, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate Rcmediahouse। And दोनों ही प्रोडक्ट्स का दोस्तों मैंने detailed unboxing and review video बनाया है, अगर आप वो भी चेकआउट करना चाहते हैं दोनों का ही वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। पहले हम स्टार्ट करेंगे दोस्तों डिजाइन से। पहले आपको दिखा देता हूँ 255 Pro Plus। इसका अगर आप डिजाइन देखेंगे दोस्तों, पहले हम स्टार्ट करते हैं ईयरबड्स से। तो ईयरबड्स का डिजाइन कुछ ऐसा है, फिन टाइप आपको मिलेगा। ऑल्सो आप देखेंगे मेटालिक टाइप है। केबल की बात करें तो आप देखिए इधर आपको थोड़ा सा इधर स्ट्रेंथ टाइप मिलेगा मटेरियल, फ्लैट केबल है। फिर ये है हमारा microphone unit as well as controller which is separate from जो नेकबैंड का पार्ट है उससे सेपरेट आता है। देखिए ये माइक्रोफोन यूनिट इधर आपको सेपरेटली मिलेगा, तो आप ऐसा लगाएंगे तो इधर रहता है, ठीक है। फिर जो नेकबैंड वाला पार्ट है again that is also pretty, मतलब बहुत फ्लेक्सिबल टाइप है, फ्लैट टाइप है। इधर भी आपको बेसिकली जो बैटरी कंपार्टमेंट रहता है इधर रहता है, ठीक है। ऑलराइट, तो ये हो गया हमारा design build quality of 255 Pro Plus। इसमें भी आप देखेंगे और एक चीज जो अटैचमेंट्स है, थोड़ा सा फोकस कर लेते हैं। हाँ देखिए इधर अटैचमेंट में भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा स्ट्रेंथ दिया है, तो ड्यूरेबिलिटी वाइज ये थोड़ा सा आपको अच्छा रहेगा एंड दिखने में भी अच्छा है। ऑन द अदर हैंड अगर हम बात करें realme Buds wireless 2, ये more on the common side है, जैसे ज्यादातर दूसरे टी डब्ल्यू मतलब वायरलेस नेकबैंड देखने में रहते हैं वैसे ही है। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं जो ईयरबड्स है। अगेन दिस वन आल्सो थोड़ा सा आपको डिजाइनिंग मिल जाएगा, ड्यूल टोन टाइप फिनिशिंग है, ठीक है, ड्यूल टोन टाइप। इसकी कंट्रोल्स की बात करें तो इसका कंट्रोल्स आपको यहां मिलेगा, देखिए इस तरफ, these are the controls. Build quality दोनों का ही अच्छा है। इसका माइक भी आपको इधर ही मिलेगा।
अभी अगर बात करें ड्यूरेबिलिटी की, तो दोनों ही अगर आप अच्छे से मेंटेन करेंगे तो दोनों ही अच्छे से चल जाएगा, बट ये थोड़ा सा ज्यादा ड्यूरेबल लगता है। वेरास अगर प्रीमियम की बात करें तो ये थोड़ा सा मतलब पर्सनल चॉइस हो जाता है, क्योंकि कुछ लोगों को ये जो माइक अलग मिलता है ना, ये उनको उतना पसंद नहीं आता। तो जिनको ये ज्यादा पसंद आता है सेपरेट माइक, उनके लिए ये अच्छा है। जिनको माइक सिंगल यूनिट चाहिए उनके लिए Realme wireless 2 Neo ज्यादा बेटर रहेगा। Overall design and build quality दोनों के ऑलमोस्ट सिमिलर है। ड्यूरेबिलिटी थोड़ा सा 255 Pro Plus थोड़ा सा मार्जिनली अहेड है, तो ऑलमोस्ट सिमिलर ही हो गया। बटन्स की बात करें, again button quality same both, दोनों में ही अच्छा बटन क्वालिटी मिल जाता है। साउंड की बात करते हो कि ये सबसे इंपॉर्टेंट रहता है कोई भी ईयरफोन्स में। तो जो स्टार्ट करते हैं वायरलेस टू नियो, तो बेसिकली रियल रियलमी के मतलब इन शॉर्ट हम रियलमी बात करते हैं तो रियलमी का जो नेक बैंड है इसमें आपको 11.2 mm का ड्राइवर्स मिल जाता है, तो driver size is bigger. Sound की बात करें, क्लैरिटी अच्छा है, बेस अच्छा है, ट्रेबल अच्छा है। प्लस इसमें जो एडवांटेज है वो है कि आपको इसमें मोड्स मिल जाता है। मतलब आपको अगर बेस पसंद है तो बेस कर सकते हैं, bass mode, bass boost plus mode करके आता है। फिर नहीं तो डायनामिक रख सकते हैं, जो थोड़ा सा बेस है बट उतना ज्यादा नहीं है, नहीं तो वॉइस ज्यादा क्लियर चाहिए तो वैसे भी आप चेंज कर सकते हैं मोड। तो तीन मोड आता है, that is something unique in Realme wireless 2 Neo. boAt की बात करें तो ये सिंपल बेस लवर्स के लिए बनाया हुआ है। बेस बहुत ज्यादा हैवी एंड वो जो पंची बेस रहता है वो आपको मिलेगा। ट्रेबल की बात करें थोड़ा सा कम है, वॉइस क्लियर है, तो जिनको बेस पसंद है, पर्सनली मुझे भी बेस पसंद है, इसका बेस आपको बहुत ज्यादा पसंद आएगा। तो बेस फैंस के लिए बहुत बढ़िया है। जिनको बेस उतना पसंद नहीं है उनको लगेगा कि सब चीज में बेस क्यों आ रहा है, तो for bass fans this is best. वो जो थम्पी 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 बेस आपको इसमें मिल जाएगा। और एक चीज जो आप नोटिस करेंगे जब आप ईयरबड्स मतलब रियलमी को यूज करेंगे स्पेसिफिकली, दो चीज एडिशनल फीचर्स आपको मिलेगा। एक है ऐप, जो मैं मोड बोला वो आप डायरेक्टली जो नेक बैंड है उससे भी आप चेंज कर सकते हैं, नहीं तो वाया एक ऐप भी मिलता है, रियलमी लिंक करके ऐप आता है, वाया that also आप मोड चेंज कर सकते हैं। तो वो एक एडेड एडवांटेज है जो बोट में नहीं मिलता है। और एक चीज इसमें आपको मैग्नेटिक कंट्रोल्स मिल जाता है। अभी मैग्नेट की बात करें तो इसमें भी मैग्नेट है, ठीक है, इसमें भी मैग्नेट है बोट वाले में, बट जो रियलमी का है इसमें आपको ऑन ऑफ करना नहीं पड़ता है। सपोज मैं अभी इसको खोला तो ऑटोमेटिकली अपने मेरे मोबाइल के साथ कनेक्ट हो जाएगा। इसको क्लोज किया तो ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट भी हो जाएगा। That's a nice feature कि आपको ऑन ऑफ करना नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट माइक के बारे में बात करते हैं। बाय the way अगर वीडियो अभी तक अच्छा लग रहा है एक लाइक जरूर कर देना दोस्तों, अच्छा लगता है मेरे को आपका लाइक देख के। एंड एक कमेंट भी कर देना आपको कैसा लगा है वीडियो। चैनल में नहीं है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा ही दीजिए, ठीक है। चलिए कंटिन्यू करते हैं। माइक माइक क्वालिटी की बात करूं दोस्तों, बोथ आर इक्वल, ऑलमोस्ट दोनों ही क्लियर है। एक चीज जो डिफरेंस है जो मैं आगे ही बोला वो है कि प्लेसमेंट का डिफरेंस है। इसमें आपको प्लेसमेंट अगर रियलमी की बात करूं तो इसमें आपको इधर प्लेसमेंट मिल जाएगा, ठीक है। ऑन द अदर हैंड अगर मैं बोट की बात करूं तो इसका माइक प्लेसमेंट थोड़ा सा अलग है। ओके, पहन के आपको दिखा देता हूं। इसका माइक प्लेसमेंट आप देखेंगे वेरी क्लोज टू माउथ है, तो अगर ज्यादा मतलब साउंड वाले एरिया में है, बाहर ज्यादा साउंड आ रहा है तो ज्यादा क्लैरिटी मिलेगा इसमें, मतलब क्योंकि पास है तो थोड़ा ज्यादा आपका वॉइस इजीली जा पाएगा। उसका भी क्लैरिटी अच्छा है, बट क्योंकि इसका प्लेसमेंट ज्यादा पास है तो इसका माइक थोड़ा ज्यादा बेटर पिकअप करेगा आपका sound. Clarity both are same, बस आपको देखना है अगर आप बहुत ज्यादा कॉल्स लेते हैं तो फिर दिस माइट बी एडवांटेज है। आप देखे होंगे जब हम वायर्ड भी यूज करते हैं जिसमें माइक्रोफोन हम ऐसे कर, हाँ क्या सुनाई दे रहा है कि नहीं, हाँ बोलो, हाँ क्लियर है, तो वो नहीं करने के चक्कर में ये ज्यादा इजी हो जाता है देखिए, क्योंकि एकदम पास रहता है। तो both are clarity wise same, but थोड़ा सा एज जिसको मिल जाता है, जिनको कॉल्स मतलब प्रायोरिटी लेना पड़ता है तो उनके लिए ये थोड़ा सा पास रहता है, ज्यादा चिल्लाने का जरूरत नहीं रहता है। फिर गेमिंग, ओके, लेटेंसी किसमें ज्यादा कम है, तो गेमर्स के लिए दोस्तों there is a clear cut answer. जो रियलमी का नेक बैंड है उसमें हमको गेमिंग मोड मिल जाता है। अगेन इसका गेमिंग मोड आप इधर से भी कंट्रोल कर सकते हैं प्रेस करके, नहीं तो आप via the app also on off कर सकते हैं। 88 मिली सेकेंड्स का लेटेंसी मिलता है and definitely for gamers the Realme is the best choice. boAt वाले में लेटेंसी है दोस्तों, तो आप गेम्स उतने अच्छे से नहीं खेल पाएंगे, आपको डिले मिलेगा ही मिलेगा। तो for gamers Realme neck band is best. Charging की बात करें तो दोनों में ही टाइप सी चार्जिंग मिल जाता है, बट एक डिफरेंस है। जो रियलमी का है दोस्तों, इसमें आपको टाइप सी का पोर्ट मिलता है, ये ओपन पोर्ट मिलता है, इधर कोई भी फ्लैप नहीं है। ऑन द अदर हैंड अगर मैं बात करूं बोट की, तो इसमें आपको नॉर्मल फ्लैप मिल जाता है, तो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। थोड़ा डस्ट अंदर नहीं जाएगा तो ड्यूरेबिलिटी बेटर रहेगा। तो टाइप सी दोनों है, बट थोड़ा सा अगेन फ्लैप आपको मिल जाता है।
फास्ट चार्जिंग दोनों में ही सपोर्ट है। बैटरी लाइफ की बात करें तो again there is a huge difference. Realme का क्लेम्ड है 17 आवर्स, बोट का क्लेम्ड है 40 आवर्स, मतलब बहुत ज्यादा चलेगा जो बोट का है। तो बैटरी लाइफ में boAt is the winner. Water resistance की बात करें तो रियलमी का है I P X four, boAt का है I P X seven. So I P X seven is better, again boAt wins. फिर प्राइसिंग की बात करें तो दोनों ही एकदम सेम प्राइसिंग में मोस्ट ऑफ द टाइम्स मिलता है। अगर कोई ऑफर चल रहा है तो थोड़ा सा अप डाउन हो सकता है, थोड़ा किसी का प्राइस थोड़ा ज्यादा या कम हो सकता है, बट दोनों ही आपको 1500 या उससे कम के रेंज में ही मिल जाएगा। तो फाइनली क्वेश्चन आता है, बहुत चीज सिमिलर टाइप है, कुछ कुछ चीज में ये ज्यादा बेटर है, ये नहीं है, तो कुछ पे ये बेटर है, ये कम है, तो confusion which is the best. मैं सिंपल करता हूं दोस्तों आपका डिसीजन। अगर आपको गेमिंग करना है, गेम मतलब गेम्स खेलते हैं, गेमिंग के लिए भी चाहिए, तो फिर clear cut answer go for the Realme neckband, Realme wireless 2 Neo. Second, अगर आपका बेस उतना पसंद नहीं है साउंड में, मतलब म्यूजिक सुन रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, उतना बेस आपको पसंद नहीं है, तो फिर again the Realme wireless 2 Neo is the choice, क्योंकि अगेन इसमें बेस नहीं चाहिए, एकदम भी बेस नहीं चाहिए, तो वो मोड्स करके जस्ट हम वॉइस को प्रायोरिटी दे सकते हैं। तो जिनको बेस उतना पसंद नहीं है, नहीं तो जिनको गेमिंग ही करना है, तो फिर वो खरीदना चाहिए Realme wireless 2 Neo। बाकी सबको अभी भी बोट का 255 Pro Plus ही खरीदना चाहिए। क्यों? ड्यूरेबिलिटी की बात करें थोड़ा सा बेटर मिलता है। एंड अगेन एक और चीज है लुक्स, अगर आपको इसका लुक ज्यादा पसंद है तो फिर, फिर भी आप Realme wireless 2 Neo ले सकते हैं। एक्चुअली मैं बोलूँ ना दोस्तों, बहुत मतलब एकदम टाइट कंपैरिजन है, ऑलमोस्ट नेक टू नेक, मतलब ये थोड़ा आगे ये कुछ चीजों में आगे, तो दोनों ही आप खरीदेंगे आप मोर देन सेटिस्फाइड रहेंगे, आपको बहुत अच्छा लगेगा। बट क्योंकि अभी हम कंपैरिजन कर रहे हैं तो आपको एक ही खरीदना है, तो लुक्स अगर आपको इसका पसंद है, नहीं तो गेमिंग के लिए ले रहे हैं, नहीं तो बेस उतना पसंद नहीं है, go for the Realme wireless 2 Neo। नहीं तो फॉर ऑल रीजंस जो बोट इज बेटर, थोड़ा सा ड्यूरेबिलिटी बेटर है। साउंड की बात करें, बेस आपको बढ़िया थम्पिंग बेस मिल जाता है, फिर वाटर रेजिस्टेंट थोड़ा बेटर है, बैटरी लाइफ थोड़ा बेटर है, तो यही पूरा कंपैरिजन हो गया है दोस्तों। पर्सनली मैं उतना गेम्स नहीं खेलता, तो मैं I would go, अगर मैं आप मुझे पूछते मैं कौन सा खरीदूंगा अभी, ठीक है, मेरा चॉइस थोड़ा अलग भी हो सकता है आपके साथ, आपके मतलब कंपैरिजन में, क्योंकि आपका रिक्वायरमेंट थोड़ा अलग हो सकता है, मेरा रिक्वायरमेंट अलग है। तो आप मुझे पूछेंगे, मेरे रिक्वायरमेंट में गेमिंग मैं करता नहीं हूँ उतना, तो for that I would go with the 255 Pro Plus. But मैं आपको पूरा कंडीशन बता दिया हूँ, अभी आपको देखना है आपका रिक्वायरमेंट क्या है। तीन चीज आपको बताया, वो रिक्वायरमेंट आप देख लीजिए, आपको आराम से डिसीजन कर पाएंगे। दोनों ही प्रोडक्ट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा एंड दोनों ही अनबॉक्सिंग रिव्यू जैसे कि बोला वो भी डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो का थोड़ा सा भी यूजफुल लगा लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate RcmediaHouse। आज के लिए इतना था दोस्तों, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.